अरे मोदी जी मुझे उतार दीजिए, उतार दीजिए मोदी जी, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, उतार दीजिए मुझे। और राहुल तुम बहुत ज़्यादा डरपोक हो, तुम्हें डर क्यों लगेगा? अरे भैंसा का रस्सी तो मेरा हाथ में है, तो फिर तुम्हें डर क्यों लगेगा बताओ? डरो मत राहुल, मैं हूं ना, तुम डरो मत। अरे नहीं मोदी जी, मैं भैंस की सवारी और नहीं करूंगा, मेरा पेट भर गया, दिल भर गया, मन भर गया, मुझे उतार दीजिए मोदी जी, मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। अरे ठीक है राहुल, ठीक है, मैं उतर रहा हूँ तुम्हें, उतर रहा हूँ, तुम बहुत ज़्यादा डरपोक हो, मैं उतर रहा हूँ तुम्हें। अरे राहुल, तुम्हारा मम्मी जी सोनिया बहन इधर ही आ रहा है।
राहुल मेरे बेटे, तू इधर है मोदी जी के पास, और मैं तुझे पूरा गांव ढूंढता फिर रहा था। अखिलेश ने कहा कि तू मोदी जी के साथ है, इसलिए मैं इधर ही आ गई। राहुल चल घर चल, आकर कुछ खा ले, आजा बेटा घर आजा।
मम्मी जी आप घर चले जाइए, मैं खाना खा चुका हूँ, मोदी जी के साथ गरम गरम रोटी और चाय पी चुका हूँ, आप जाइए मम्मी जी, मेरा फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों मोदी जी? हाँ सोनिया बहन, मैं और राहुल दोनों मिलकर गरम गरम रोटी और चाय पी चुका हूँ, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर चले जाइए, थोड़ी देर बाद राहुल आ जाएगा।
अरे ये सब तो ठीक है मोदी जी, लेकिन एक बात बताइए, आप राहुल को भैंस की सवारी क्यों करा रहे हो? अगर भैंसा गिरा देगा तो?
सोनिया बहन, मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ इस भैंस को, क्योंकि मैं इस भैंस को बचपन से पाला हूँ, हमेशा मैं इस भैंस का सवारी करता हूँ, मुझे आज तक नहीं गिराया, और राहुल को क्यों गिराएगा? हाँ मम्मी जी, मोदी जी सही कह रहा है, ये बहुत ही अच्छा है। मम्मी जी आप एक बार सवारी करना चाहोगे? हाँ सोनिया बहन, चाहो तो आप भी एक बार भैंस का सवारी कर सकते हो।
अरे नहीं मोदी जी, मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है इस भैंस को देखकर। राहुल मेरे बेटे घर आजा, बेटे घर आजा। और भाई लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।